Middle education के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मेरे प्यारे छात्रों, कक्षा तीन से लेकर के आठ तक के बच्चों के लिए एक बहुत बड़ी खबर निकल के आई है। खबर ये स्टूडेंट्स की अभी तक केवल और केवल कक्षा तीन से लेकर के आठ तक के बच्चों का बेस लाइन टेस्ट होता था, लेकिन अब बेस लाइन के बाद एंड लाइन टेस्ट भी होगा। अब हो सकता है आपके मन में कई सारे क्वेश्चन थे कि सर ऐसा क्यों हो रहा है, अब क्यों होगा एक और एग्जाम। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिखा है, स्कूल शिक्षा में सुधार के लिए सरकार बड़ा कदम, सभी जिला कलेक्टरों को लिखा पत्र। जो आपका मध्य प्रदेश सरकार है, मतलब शिवराज सिंह चौहान जी के शिक्षा मंत्रालय ने सभी कलेक्टर को एक नोटिस लिखा है और बोला है कि कलेक्टर साहब अब बेस लाइन के बाद एंड लाइन भी टेस्ट लिया जाएगा। इसका रीज़न क्या है? देखिए, इसका रीज़न ये है कि अभी तक जो बेस लाइन टेस्ट होता था, ठीक है, जो आपके सब्जेक्ट होते थे हिंदी, गणित और इंग्लिश, इन इसकी जो दक्षता होती थी, इसकी दक्षता को जानने के बाद ये पता चलता था कि बच्चों का बेसिक कितना मजबूत है। ठीक है, अब बेस पता कर लिए भाई, ठीक है, बच्चे का बेस इतना मजबूत है, तो बेस के बाद अब ये देखेंगे कि बच्चा क्या वाकई अब नेक्स्ट क्लास में जाने लायक है या नहीं, इसलिए लिया जाएगा एंडलाइन टेस्ट। समझ गए? देखिए क्या होता है कि सबसे पहले आपका बेस चेक करते हैं कि बेस कैसा है। यदि आपका बेस मजबूत होता है तो आपको नेक्स्ट क्लास में भेजते हैं, नहीं होता तो अगेन बोलते हैं बेटा आप अगेन कक्षा छः करो, सात करो, जो भी होता है वो बोलते हैं। लेकिन एंड लाइन टेस्ट लिया जाएगा और आपको अब नेक्स्ट क्लास में प्रमोट किया जाएगा। जैसे अभी आप कक्षा छः के छात्र हैं तो कक्षा छः के अंतिम अंतिम में आपका एंड लाइन टेस्ट होगा और उसके बाद आप जाएंगे कक्षा सात में, इसलिए एंड लाइन टेस्ट लिया जा रहा है। ठीक है, बाकी देख सकते हैं यहाँ पर पूरा खबर छपा है, ब्यूरो भोपाल। ये कोई फेक खबर नहीं है, हंड्रेड परसेंटेज सही है। यहाँ पर लिखा है कि मध्य प्रदेश में प्राथमिक और माध्यमिक कक्षा तीन से आठ तक के बच्चों के सभी विद्यार्थी को हिंदी, गणित और इंग्लिश की मूलभूत दक्षता की स्थिति जानने के लिए बेसलाइन टेस्ट, अब दक्षता उन्नयन के लिए एंड लाइन टेस्ट भी लिया जाएगा। समझ गए? आगे लिखा है कि इसके लिए स्कूल शिक्षा विभाग सभी कलेक्टर को निर्देश जारी कर दिए हैं। कलेक्टर साहब आप रेडी हो जाइए एग्जाम लेने के लिए। ओके स्टूडेंट्स, तो खबर में इतना ही था। अगर आपको पूरा न्यूज़ पढ़ना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दूंगा, लिंक को टच कीजिए, पूरा का पूरा इसे रीड कर लीजिएगा। ये इस स्क्रीनशॉट को भी मैं शेयर कर दूंगा। तो बस स्टूडेंट्स मैं वीडियो को एंड करता हूं। बस आपको यही बताना था कि बच्चों अब आपका एक और नया एग्जाम होगा जिसका नाम होगा एंड लाइन। तो मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा और अच्छे समझ में भी आया होगा। तो प्लीज़ अपने दोस्तों जरूर शेयर करें ताकि उनको भी पता चल जाए कि अब हमें एक और एग्ज़ाम देना है। Okay students, bye bye, and जो भी आपका एग्ज़ाम भविष्य में हो उसके लिए ऑल द बेस्ट.